सूप्रभाथ सभी छात्र छात्राओं बालसादना विद्याले प्रिवार से जुड़ेवे अभी भावकन होते बालसादना की इस ओनलाइन क्लास को पढ़ने वाले सभी पिरिये वेटों वेटियों बच्चों और बालसादना विद्याले प्रिवार से सने है मारक दर्शन, सैयोग या किसी नूप में आप इस संस्ता प्रिवार से जुड़े हुए सभी का मैस ओनलाइन चेनल पर आरदी कभी नंदन करता हूँ इस्तक्बाल करता हूँ शुआगत करता हूँ राधे राधे जे स्री कृष्णा जे राम राम और सभी को साधुआ देता हूँ इस विद्याले प्रिवार के प्रम पुझे निर्देसक महोदे संस्ता प्रधान महोदे यहां की शेक्षनिक और गर्शेक्षनिक टीम की ओर से और विद्याले प्रिवार की हर जुड़ेवे वितित्वे की ओर से इस कोराना जैसे विस्विक महमारी में आपके प्रिवार की सवस्तता, शुरक्षा और आपके कल्यान की कामना के साथ प्रम्पिता प्रमेश्वर के चर्णों में पारमबार प्राथना करते हैं। आप सवस्त रहें, सुरक्षित रहें और कामियाभी के और रहें। मेरे प्रिये अजीच अर्देगत छात्रों आज हम एक नया टोपिक शुरू करने जा रहे हैं 16 जुलाई 2020 को इस टोपिक का नाम है भी निर्मान उड्योग देखो सबसे पहले माँ आपको उड्योग की वासा बता दो उड्योग एक ऐसी आर्थी की काई है जामवसीन सरम के दवारा कच्चे माल को तयार वस्तों में बदला जाता है एक सोट रूप में आप एगर इसको क्या को होगे कि उड्योग जो है वो उड्योग एक ऐसा आर्थी की काई है उस आर्थी की काई के मादिम से क्या होता है कि मसीन या सरम के दवारा सरम के दवारा कच्चे माल को कच्चे माल को तयार वस्तों में बदला जाता है इस प्रकिरिया में जिसे भी निर्मान भी कहते हैं और वस्तु की गुणवत्ता में भर्दी के साथ साथ मूले सरवर धनी भी होता है इसलिए आर्थिक उकाई के उद्दोग मी कहते हैं यानि उद्दोग एक ऐसी आर्थिक उकाई है मसीन या सरम जिसके दवारा कच्चे मान को तयार वस्तु में बदलने वाला है और इसी कारण आप इसको क्यात है तेवी, मिरमान, उद्दोग करते हैं और वस्तू की गुनवत्ता के कारण या गुनवत्ता के कारण या गुनवत्ता में वर्थी के साथ साथ मुल्ले सरवर्धन भी होता है ऐसे आर्थी के गुण को आर्थी की काई को उद्योग करते इसी आर्थी की काई को क्या कहा जाता है उद्योग एक ऐसी आर्थी की काई है जा मसीन या सरम के दवारा कच्चे माल को तैयार वस्तू में लाया जाता है जिसलिए विनिर्मान उद्योग और वस्तु की गुर्वत्ता के कारण या वर्थी के कारण मुल्य सर्वर्धन भी होता है इसलिए विनिर्मान उद्योग के नाम से जानते हैं एक विनिर्मान उद्योग दो रुपों में रखा जाता है एक वी निर्मान उद्योग जो है वो दो रूपों में रखा जाता है पहला जो रखा जाता है वो रखा जाता है करशी आधारित उद्योग और दूसरा उद्योग जो रखा जाता है वो उद्योग खनन आधारित उद्योग है एक खनन आधारित उद्योग है और एक करशी रूप में चलते हैं और ये कुछ ऐसे उड्योग है जो कर्शी के रूप में नचलका खनान पर कि लाशे चलते हैं अब देखें, उड्योगों के इसनाधिये करण को प्रभावीत करने वाले कारक और कुशिए है सबसे कौन कुशी चीजे इसको प्रभावी करते हैं जहां इद्धेउग इस्ताफित करने के लिए पुण्जी की उपलगदता होनी होनी होना झाता है। वितिय संस्ताइं बीमा और बैंक होने बहुत जरूरी हैं, वितिय संस्ताइं बीमा और बैंक जो है वो नहीं होंगे, तो भी हम इसके लिए कारिये नहीं कर सकते, उद्दोगों के विकास के लिए सरम की आवसिक्ता की काफी आवसिक्ता है, कि सरम जहां कारगर नहीं होगा, वहाँ पर हमें ये काड़िये नहीं कर सकते, कच्चा माल हमें मिलना चीए, अगर ये सारी चीजे जहाँ पर उप्युक्त रूप से लागोंगी, वहाँ पर हम उद्योग इस्तापित कर सकते हैं, तो जहाँ पर हमें भूमी की उपलब्दता होगी, पुँजी की उपलब्दता होगी, वितिये संस्ताइं, बैंक और ये होँगी, सरम बढ़िया होगा, और कच्चा माल भी जहाँ पर प्रियाक्त मात्राम उपलब्द होगा, वहाँ पर हम उद्योग के रूप में इस्तापिते कर सकते हैं, या महाँ पर हम एक पर्तिष्टित उद्योग का संचानल कर सकते हैं, फिर उद्योगी की चीतें तेखा जाएं, तो उद्योगी के नीती जो हमारी रही है, वो कब बनी, किस तरीके से बनी, कैसे उद्योगी की नीतियों का निकास हुआ, ये सारी चीज़े हमें एक एक करके आपको बड़े प्रेम से बढ़ाई हैं, सबसे बहले आप उद्योगी की नीती के बारे में देखिए, भारत के अंत्रगते, सब्वेता काल से कुछ ऐसे उदारन मिले हैं, कि हाँ पर एक अच्छी उद्योगी उदारन, जैसे काली बंगन छित्र है, वहाँ पर काली बंगा में सुती कपड़े के उदारन मिलना, मोण जोद्रों से कास्ये की नर्तकी की मुर्ती मिलना, हडपा से आपको कुबड बैल की मुर्ती मिलना, आपको देमाबाद से चांदी के रथों की मुर्ती मिलना, ये सारी चीजे इस बात का सुचक है कि वास्ता में हमारा सब्देता काल में उद्योगी की विकास बहुत अच्छा था भारत में अन्यक तरीके के उद्योग विक्सित हुए जब भारत सवतंत्र हुआ तो भारत सवतंत्रता से पहले भी बहुत सारे उद्योग यहां पर इस्तापित किये जा चुके थे लेकिन भारत की पहली उद्योगी की निती वनी थी वो उद्योगी की निती बुनी 188 रही थी और इसमें प्रादर्योगी की निती में एक बात कहीं गई की, और वो क्या था, कि इस ONE Hoyoc tragen की का œत्प přुट्देशिट था, पादेशिक जो एशंचन्तूलन है, उस एशंचन्तूलन को कम करना था और पारदेशिक संतूलन को कम करके एक ऐसे उद्योग विक्सित किया जाए जिसके अंतरगत रोजगार परक उद्योग विक्सित किया जाए राज रोजगार के साथ उच्छे उद्योग विक्सित किया जाए रोजगार के साथ एके नए उद्योगों को यहां पर लागू करन उड्योग के लिए बूमी की उपलब्देता, पुंजी की उपलब्देता, वितिये संस्ताइं, भीमा और बैंक, सरम की आवसिता और कच्छे माल की उपलब्देता के आधार प्रिश्थापित होते हैं, काली बंगा में सुती कपड़े के उधारन, कास्य के नर्थकी की मोहन जोदरों और कुबडबैल के उधारन हर्पा से और चांदी के दिमाबाद से मिलें, सवतंत्र भारत की पहली और जोबिक निती 1948 में लिक्सित मिती प्रादेशिक ऐसन पुलन को छोड़ कर रोजगार प्र भारत में लो है इस्पात उद्धोग, भारत में लो है इस्पात उद्धोग, भारत में कोन सा इस्पात उद्धोग है, लो है इस्पात उद्धोग का विकास कैसे हुआ उसे आत्मे की, देखो लो इस्पात उद्धोग सभी उद्धोगों की जननी कहलाती है, यानि कि अग पहले अगर इसको देखो तो लोह इस पात है उद्योग सभी उद्योगों की क्या है जननी है सभी उद्योगों की जननी है जननी का मतलब आधार सिला क्यों एक छोटी सी सुई से लेकर बड़ी से बड़ी मसीन बड़ी से बड़ी मसीन का निर्मान लोहे से होटा है तो यानि लोवा इस पात उद्योग जो है वो लोवा इस पात उद्योग संपूर्ण उद्योगों की क्या है आधार सिला है और संपूर्ण उद्योग के छेत्र में वे सबसे पहले जो है वो लिक्सित हुआ सबसे ज़्य अब आप पहला सब्दों देखेंगे देश में पर्थम लोवा इस्पात उड्योग अठारा सो सत्तर में पस्थमी बंगाल पस्थमी बंगाल में कुल्टी नाम किस्तान करूगा कुल्टी नाम किस्तान पर हुआ देश में पर्थम लोवा इस्पात उड्योग अठारा सो सत्तर में पस्थमी बंगाल के कुल्टी नाम किस्तान किस्तापित हुआ उसके बाद दूसरा कारखना गुनिसो साथ में जो इस्तापित हुआ ये किस राजे में हुआ जारखंड छेत पर Tata Iron and Steel Company टिसको की स्थापना हुई, तो दूसरा टारखाना इस्थापित हुआ गुनि सो साथ में, और गुनि सो साथ का जो कारखाना वो जारखंड के जमसेदपुर छेतर में कारखाना इस्थापित हुआ, जमसेदपुर में सकाची नामरकिस्थान पर ये कारखाना तिसको आप क्या कहोगे Tata Iron and Steel Company की स्थापना जो ही है, वो Tata Iron and Steel Company की स्थापना गुनि सो साथ सकाची जमसेदपुर छेतर के अंतरगत गुनि सो 37 हुआ, दूसरी बात, आज भी ये देश की एक आज भी अगर एक बात नोटेड है आज भी नेजी चेतर में इस्ताफित एक मात्र का है कंपनी है गुणिस सो्ट निस में पसमी बंगाल में बनकूर में यानि इंडियन जो आपका आईलं च्टाप से एक कम्पणी स्तापित हुई थीrotous के अंटरगत बंगाल के बर्नपूर में हुई तो आपकी अलग पेंटरी कम्पणी है 1990 बर्नपूर छोतर है और बर्नपूर छोतर के अंतरगत यह पंपनी पसमी कम्पणी बंगाल बारत की सवतंत्रता के बाद तोर तरीके बदल गए, विवस्ताइं बदल गई, जवस्ताओं के सवरू बदल गए, तो 1953 के अंत्रगत, कुल्टी, बर्नपूर जो गुनी सो गुनी सो गुनी समे था, वो हीरापूर, यानि कुन सा है हीरापूर, इन तीनों को एकिकर्थ करके, इसको कि स्तापना की गई थी, यानि इसको कि स्तापना कब की भी थी, इन तीनों को की गई गुनी सो त्रीपन में, इसको की स्तापना की गई है, की स्तापना की रूप में एक नया संस्तार मनाए गया, फिर दूसरी दित्ये जो पंचवर्षिय योजना बली थी, उनिसो छपपन से इक सट्मी, तीन लोगा इसको प्ड़ो गिस्तापित किये गए थी, उसके बाद दित्ये, पंचवर्षी योजना गितिये पंचवर्षी योजना पंचवर्षी योजना में सोवियत संग और अन्य देशों के सयोग से तीन कार खाना इस्तापित हुए जिसमें सबसे पहला राउर केला जर्मनी के सयोग से ये कार खाना इस्तापित हुआ उडिशा छेत्र में दूसरा कार खाना इस्तापित हुआ दुर्गापुरा पस्वमी बंगाल वेस्ट बंगाल ये जो इस्तापित हुआ था ये आपका जो दुर्गापुरा वाला जो बृतेन के सेयोग से या इंगलेंड के सेयोग से और तीसरा कारखाना इस्ताफित हुआ था भिनाई, 36 गड़ छेत्र के अंत्रगत, सोवित संग, रूस की साहिता से ये कारखाना इस्ताफित हुआ था। तो 153 में के अंत्रगत तीन संस्तान एक जगा आगे थे और 153 में तीन संस्तान जो एक जगा आये थे उसके अंत्रगत कुल्टी था, बर्नपूर था, हिरापूर था और इसको था। जिसके अंत्रगत राउर केला जर्मनी के सही योग से, उडिसा विलाई के सही योग से, दुर्गापूरा पस्वी बंगाल में इंगलेंड के सही योग से, विलाई सोवित संगरूस के सही योग से, उडिसा के सही योग से, ये कारखाने उस समय दितिये पंचवर्षी योजना में बाकोरो जार खंड में इस्तापित हुआ जो एसिया का सबसे बड़ा कारखाना था तो अगले रूप में आप लिखोगे जो चोथी पंच वर्षिय योजना और चोथी पंच वर्षिय योजना जो है वो चोथी पंच वर्षिय योजना जो है वो चोथी पंच वर चोटे में एसिया का सबसे बड़ा कार खाना है, एसिया का सबसे महत्योपूर, सबसे बड़ा, सबसे सक्षम कार खानों के रूप से इन पे स्तापना की गई थी, तो यह जो प्लान्ट विक्सित हुए, उसके कान लोवा इस्पात ड्योग जो है, उसमें और भी कंपनी के रूप से विक्सित हुआ था, फिर अगर एक बात की जाए, तो यानि कि लोवा इस्पात ड्योग जो है, वो एक सर्वस्रेस्ट ड्योग के रूप में, एक सर्वस्रेस्ट कलपना ड्योग के रूप में विक्सित हुआ था, कहा जाता कि सन गुनी सो तेहतर और चो उद्योगों का संगठन बनाते बेग, एक संगठन बनातेवे किया गया था, सेल की स्थास्पना की गय gift है. ये जो सेल है, जिसकी फूलिपोरा स्टील आफ़ोर्टी उफ इंडिया, इसकी फूलिपोरम क्या होगी स्टील, Authority of India Authority of India Still Authority of India के अंतरगत इसकी स्तापना की गई थी तो आप लिखोगे Still Authority of India के रूप में इसको स्तापित किया गया सेल के रूप में स्तापित किया गया तीन और कार खाने चैसे विसाका फटनमांदर परदेश सेलम, तमिलाडू, विजे नगर, करनाटक को भी इसके अंतरगत सामिल किया गया था तो इसके अंतरगत देश के सारवजनिक छेतर के सभी कार खानों का प्रशास्य कारिये करता था तीन और कार खाने विसाका पटनमांदर परदेश से लंग तमिलाटू और वीजे नगर करनाटक छेत्र के जो ये कारखाने थे वो भी इसके अनुख़त क्या किये गए थे सामेल किये गए थे तो इस तरीके से दिखा जाए तो भारत के अंत्रगत जो ये लोवा इस्पात उद्योग जो है वो एक सर्वस रेस्ट उद्योग के रूप में विक्सित हुआ एक बार थोड़ा सार इवीजन फिर दे दे लोवा इस्पात उद्योग सभी उद्योगों के जननी आधार सिला है छोटी सी सुईस से लेके बड़ी-बड़ी मशीनों का निर्मान लोहे से होता है देश का पर्थम लोवा इस्पात उद्योग सप्तर में पस्मी बंगाल कुल्टी में हुआ साथ में जारखन जमसेज सकाची टिसको के नाम से टाटा इरेना इंडिस्टिल कमपनी आज भी ये नीजी छेत्र में है 1909 में आसन सोन में नयाकार खाना 1909 बरनपूर पस्मी बंगाल शेत्र में नयाकार खाना सवतंत्र भारत में 1953 में कुल्टी बरनपूर हिरापूर को जोड़कर इसको नामक नई संस्ता बनाई गई दितिय पंचवर्शे योजना में तीन नयाकार खाने स्तापित हुए रावर केला उडिसा में जर्मनी के सयोग से दुर्गापूरा पस्मी बंगाल इंगलेंड के सयोग से बिलाई 36 कर सोवियत संगरूस के सयोग से ये 1955 और 1956 में जो हमारी पंचवर्शे योजना थी भी किये इसके बाद चोथी पंचवर्शे योजना में बाकोरो जहारखंड में एसिया का सबसे बड़ा कार खाना हुआ उसके बाद इस संपून लोगा इस पात द्योग को एक सगय लाने के लिए सेल का गठन किया इस से इस्टील अथर्टी ओप जो इंडियन आइरेन इंडियन जो है इंडिया है और इसके अंतरगते सभी सारवजनिक खानों कार खानों के अलावा तीन और जोड़े गए थे जिसके अंतरगत एक विसाका पठनम का खाना अंदर परदेश कार खाना है सेलम कार खाना जो है वो आपका तमिलाडू छेतर का है और उसके अलावा विजेनगर कार खाना जो है वो विजेनगर कार खाना आपका कहां का परसीद है करनाटक छेतर का परसीद है तो ये कारखाने उस समय क्या किये गे थे, इस्ताफित किये गे थे लोवाइस, कोईला, मेगनी, कम परिवाने और खानों के समी पी इस्ताफित किये गये, तो इसलिए यानि कि लोवाइस, पातु योग जो आए, उसके ज्यादा तरकार खाने बहीं स्ताफित हुए, जहां पर उने कच्चा मालुक लगद हो जाए, ज्यादा किसे तरीके की धुईदा का सामना ना करना हो, इस तरीके से उन्होंने सुम्यवस्तित रोप से जो भी नि लागू किये देगे, 2015 में भारत विश्व भर के कच्चे लोहे का तीसरा बड़ा उत्पादक देश बन गया था, आज अगर बात की जाए, तो 2015 में भारत विश्व भर का कच्चे लोहे का तीसरा बड़ा उत्पादक देश बन गया, भारत, 2015 में भारत विश्व का कच्चे लोहे के उत्पादन वाला कच्चे लोहे के उत्पादन करने वाला या उत्पादन करने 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 करन अगर बात की जाए इसकी उपभोगता की बात की जाए तो सरवादिक उपभोग जो किया जाता है वो चीन के दवारा क्योंकि एक बड़ा देश है चीन के बाद में इसका उपभोग करता है अमेरिका और फिर है भारत उपदन और उपभोग की दरस्तिशे भारत तीसरे इस्तान के उपर है इस पाद देश के सकल गरेल उपद में दो परतिस्वत योगदान रगता है छे इसपात उप्रियोग का है लोए का है लो आउत्पादिन का है और चैलाक से अधिक लोग यहां पर क्या प्राप्ति करते हैं रोजगार प्राप्ति करते हैं तो इसको एक बार देखिए 2015 में कच्चे लोई के छेत्र में हम तीसरे पाइदान पर आए 2003 में हम आठ्वे पाइदान पर थे DRD भारत डारेक्टरे रेड डिविस्ट आईरंग के छेत्र में भारत बढ़ा देश बन गया और छैलाक विक्ति ओं को रोजगार देने का जो कारिये किया है वो 6 लाक विक्तिं को रोजगार देने का कारिये किस ने किया लोवा इस्पात उद्योग के दुवारा किया गया है तो ये लोवा इस्पात उद्योग एक भोती सर्वस्रेश्ट उद्योग के रूप में विक्सित हुआ है या सर्वस्रेश्ट उद्योग छेत्र के अंतरगत जो है इसकी विकास की वित्ती का प्रियास किया गया है तो ये सारी चीजें जो हैं वो आती हैं इस उद्योग के अंद्रगत इस्तापिते होती है अगर बात की जाए हमारे दूसरे करशी आधारी उद्योगों चित्रों की बात की जाए या करशी आधारी तुट्योगों के बारे में अगर पढ़ा जाए तो दूसरा उद्योग जो आता हूँ हमारा सुतिवस्तर उद्योग आता है कपास सुतिवस्तर उद्योग का प्रमुख कच्चा माल है अगर आप इसकी प्रस्टर भूमी देखिए जो कपास है वो सूती वस्तर उड़ो का प्रमुख कच्चा माल है तो सबसे पहले आप लिखेंगे सूती वस्तर और सूती वस्तर में आप पहली लाइन लिखेंगे इसका कच्चा माल और कच्चा माल किसको कौन शी है कपास कपास को क्या कहा जाता है सीधन कहते हैं नर्मा कहते हैं बणिया कहते हैं उसके बाद में यहाँ पर सफेद सोना कहते हैं सफेद सोना के साथ साथ इसको कपासी मिटी चीए यह सारी चीजे मेरी पहले भी बताई नहीं है तो कपास इसका है यह काली कपास है मर्दा में पाई ज दूसरी बात देखिए, भारत में करसी आधारित उद्योग में सूतिवस्तर देश का सबसे बड़ा उद्योग है, अगर बात की जाए, देखिए, अगर करसी आधारित उद्योग में सूतिवस्तर सबसे बड़ा है, सूतिवस्तर का कच्छा माला वो कपास है, सूतिवस्तर जो है, वो जीडीपी में योगदान कितना है, यानि जीडीपी को आप कह सकते है, सकल घरेलू उत्पाद, तो सकल घरेलू उत्पाद में आपका इसका योगदान कितना है, चार परतीस है, अगर बात यहां से पलटके ये कर दी जाए उद्धोगी कुत्पाद, तो योगे की कुत्पाद इसका योगदान कितना है, 14 परतिसाद, और देश का एकमात्र उद्धोग है, जिसका कच्चा माल सव निर्वर है, यानि आप सबसे बड़ी बात है, देश का एकमात्र उद्ध जिसका कच्चामाल सव निर्बर है क्या है वही सव निर्बर है खुद पर निर्बर है इसको दूसरे के जरुमत नहीं है वर्तमान में भारत कपास का दूसरा बड़ा उत्पादत देश है अगर बात की जाए इसका कच्चामाल कपास है तो आपको यह बात याद करनी होगी व पर्थमिस्तान जो दिवितिये इस्तान के अंतरगत आता है। दूसरी बात यह है कि डेश में सूति वस्तर उद्योग की स्तापना 1818 में हुए थी। परंतु यह अनुए इस्तापdos देश में पर्थम सफल सुस्ति वस्तर उद्योग 1114 में कवास जी नैना के दवारा, यानि मुंबई में इस्तापित किया गया लेकिन ये कारखाना बिल्कुल क्या रहा एसफद रहा ये कारखाना बिल्कुल ही क्या रहा एसफद रहा लेकिन पर्थम सफल कारखाना जो है वो पर्थम सफल कारखाना 1854 इस्वी में इस्तापित हुआ कब 1854 कापरुबा था मुंबई में किसके द्रौर इस्ताफित किया गया गया कवाशजी, डावर याशना तक किया गया था मुंबई में इस्तापित किया गया था ये सारे जो है वो सुतिवस्तर रुद्धोग के छेतर में जो हमारे कारखाने जो है वो विक्सित यहाँ पर हमारे हुए 1856 में उत्पादन शुरू किया था 1861 में भारत में कुल 12 मिले हो चुकी थी 1861 में कितनी थी 12 मिले यहाँ इस्तापित हो चुकी थी चौन वाले ने अगर उत्पादन की बात की जाए तो उत्पादन कारिये गुनिसो 1861 में उन्होंने क्या किया है शुरू किया 1947 तक भारत में 14, 417 मिले थी 3,00,000 सर्मिकारिय रगते अगर 1947 की बात की जाए 47 तक भारत में कुल मिलाकर कुल मिलाकर 417 मिले थी और 3,00,000 सर्मिकारिय रगते कितने थे 3,00,000 सर्मिक कारिय रगते यानि 3,00,000 सर्मिक जो थे वो उसके अंगर कारिये रगते वरतमानी मिलों में लगब 2,000 से अधिक है 2,000 अधिक मिल है और 40 लाख लोग रोजगार पाते हैं वर्तमान समय में इनकी सिंख्यात 2000 और कितनी लोग रोजगार पाते हैं 40 लाख विखती क्या पाते हैं तो सुति वस्तर उद्योग है जो कच्छा माला हो क्या कपास कपास को कहते सीड़न, नर्मा, बढ़िया और सफेद स्वना कर्शी आधारित उद्योग में सुतिवस्तर उद्योग है वो देश का सबसे बड़ा उद्योग है सुतिवस्तर उद्योग जो है उसमें GDP में या आप कर सकते सकल गरिल उतपाद के अंतरगत देखा जाए तो इस उतपाद के अंतरगत 4% योगदान और उद्योगिक उतपादन के अंतरगत इस बात को अगर कलियर किया जाए तो 14% योगदान देश का एकमात्र उद्दोग जिसका कच्चामाल सव निर्वर है यानि ये कच्चामाल दूसरे देशों से नहीं मंगवाता केवल खुद पर है हाँ आप ये कह दो कि सर अमेरिका से बढ़े रेसे की जो कपास हुआ है अठारा सो चोवन में मुंबई में कवासी डावर के दवारा लेकिन इस कारखाने ने उत्पादल कारिये जो शुरू किया था वो गुनिस सो इकसट इस्वी के अंत्रगत किया था वर्तमान समय तक 1861 है वहिए वर्तमान समय तक 12 मिले भारत में स्तापित हो चुकी थी 47 तक इनकी शंख्या 417 हो चुकी थी और वह 2000 में 40 लाग करमचारी ने काम करते हैं और लगबग 2000 के लगबग पूरी भारत में सुत्य वस्तर में लोका कारिये शंचालित होता है आज के टोपिक में आपने सुत्य वस्तर की प्रष्ट भूमी लोई इसपात दोग के बारे में और आपने लोई इसपात दोग के पूरी डिटेल के बारे में पढ़ा था इसकी पेडियाप को आप पढ़ेंगे बड़े गहनता से आप उसका ध्यान रखेंगे प्रिवार की सवस्ता का ध्यान रखें खुद सवस्त रहें बोडे दादा दादी जी का ध्यान रखें विट्टाले प्रिवार का सने आसिरवाद हमारे अमेसाब के साथ है साथ रहेड़ा और हमेसाब कामियाभी के सिटम पर योई बढ़ेंगे जाहिए हुँचे